बादाम भिगो कर खाने से मिलेंगे बेमिसाल फाइदे फाइदा जानकर आप हो जाएंगे आश्चर चकित नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों, इंसान अपने स्वास्थ को बेहतर बनाने के लिए कई चीजों का सेवन करता है वैसे देखा जाए तो ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो हमारे स्वास्थ के लिए बहुत फाइदे मन मानी गई है इन्ही चीजों में से एक बादाम है अगर बादाम का रोजाना नियमित रूप से सेवन किया जाए तो इसके स्वास्थ सम्बंधित बहुत से फाइदे मिलते हैं बादाम का सेवन करने से सरीर को मजबूती मिलती है बादाम में कई प्रकार के प्रोटीन, वसा, विटामिन्स और मिनरल्स पाय जाते हैं इसी वज़े से बहुत से लोग ऐसे हैं जो सुवे सुवे बादाम का सेवन करते हैं वैसे तो हर मौसम में बादाम का सेवन किया जा सकता है परन्तु खासकर सर्दियों के मोरसम में बादाम का सेवन किया जाए तो यह बहुत ही फायदेवन माना गया है अगर आप सुखे बादाम खाने की जगे रात के समय बादाम भिगो कर सुबह खाते हैं तो इससे मिलने वाले फायदे कई गुना और अधिक बढ़ जाते हैं आज हम इस वीडियो में भीगे हुए बादाम खाने से आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे इसके बारे में बताएंगे वैसे तो सुखे बादाम भी लोग खाते हैं परन्तु अगर आप भीगे हुए बादाम खाते हैं तो इससे आपको अधिक लाब मिलता है आपको बता दे कि बादाम के छिलकों में टैनिन नमक तत्तु और एक खास एसिट पाय जाते हैं जो सरीर में पोसक तत्तो को अवसोसित होने से रोकते हैं ऐसी इस्थित में अगर आप बादाम को भीगो कर उनके छिलके उतार कर सेवन करते हैं तो बादाम में मौझूद सभी पोसक तत्तो आपको पूरी मात्रा में प्राप्त हो जाते हैं और सरीर भी इनको आसानी से अफसोसित कर लेता है बादाम में विटामिन, ओमेगा 3, फैटी एसिड, फाइबर और प्रोटीन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है जो आपके सेहत के लिए बहुत ही जरूरी है बादाम ब्लेट सर्कुलेशन और याददास्त को बहतर बनाने के लिए बहुत ही जरूरी है भीगे हुए बादाम में पोटैसियम की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है और इसमें सोडियम कम मात्रा में होती है जिसकी वज़े से रत का संचार ठीक प्रकार से होता है और आपके सरीर के सभी भाग में आक्सीजन ठीक प्रकार से पहुंच जाता है अगर आप भीगे हुए बादाम का सिवन करते हैं तो इससे आपकी यादास्त बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है वजन कम करने और पाचन सक्ति को मजबूत करने के लिए भी बादाम बहुत ही आवस्यक है सुखे हुए बादाम से अधिक भीगे हुए बादाम में प्रोटीन पाय जाता है इसके अतिरिक्त भीगे हुए बादाम में फाइबर की मात्रा प्रचुर मात्रा में पाय जाती है अगर आप भीगे हुए बादाम का सेवन करते हैं तो इससे आपका पाचन ठीक रहेगा और ज़्यादा समय तक पेट भरे रहने का भी एहसास होता है जिसकी वज़े से आप खाना कम खाएंगे और कम खाना खाने की वज़े से आपका वज़न भी कंट्रोल होगा गर्भावस्था में बहुत ही फायदेमन है भीगे हुए बादाम गर्भोती महिलाओं के लिए भीगे हुए बादाम बहुत ही फायदेमन साबित होते हैं भीगे हुए बादाम में फोलिक एसिट की मात्रा कच्चे बादाम से कही अधिक रहती है इसी वज़े से भीगे हुए बादाम गर्भावस्था में खाया जाए तो इससे neutral tube में होने वाले defect से बचा जा सकता है अगर गर्भोती महिलाए भीगे हुए बादाम का सेवन करती हैं तो इससे गर्भ में पल रहे बच्चे का दिमाद बहुत तेजी से बढ़ता है